कैसे हो मेरे होटवाले दोस्तों मैं हूँ आपका होग शेफ धीरज आज हम टॉपिक ले रहे हैं किस प्रकार से आप मैंपावर की जो कॉस्ट है कम कर सकते हैं अपने क्लाउड किचन के लिए क्लाउड किचन में जो मेजर आपकी इन्वेस्टमेंट होगी या आने वाले होंगे उसमें जो आपकी मैंपावर कॉस्ट आती है और आपको किस प्रकार से जो यह मैंपावर वाली कॉस्ट है वो कम कर सकते हैं तो इसका जो कि अगर मैं बोलूं इसका क्या रीजन है मैंपावर का क्योंकि अगर आपकी सेल हो या ना हो मैंपावर को आपके शेफ को नहीं है उनको तो अपनी आपको मंत के एंड में सेलरी देने ही पड़ेगी अगर अगर आपकी सेल अच्छी होती है तो आप उनको सेलरी दे सकते हैं पर अगर आपकी सेल अच्छी नहीं होती है तो आपको फिर अपनी जेब से ही पैसा देना पड़ता है तो ऐसा आप क्या कर आप अपनी जो manpower की cost बचा सके, इसमें आप कर सकते हैं, सबसे पहले आप कर सकते हैं, जब आप अपना restaurant या cloud kitchen ओपन कर रहे हैं, उस time आप किसी एक professional की सलाह लेके किसी एक specific niche का एक restaurant खोल सकते हैं, चाहे हो burger का हो, drinks का हो, Indian का curry या तंदूर का हो, या फिर आपके Chinese का, special wedge का, rolls का, बहुत सारे ideas हैं, तो आप एक completely छोटे niche पे जाएं, अगर आपके investment बहुत ज़्यादा कम लग रही है, या आप बहुत ज़्यादा कम invest करना चाहते है starting में, आप एक niche पे जाएंगे, तो आपके equipment तो controlled में आएंगे ही, मतलब कि कम से कम आएंगे, साथ साथ जो आपको manpower लगेगी, वो भी बहुत ही कम लगेगी, अब इसमें आपको करना क्या है, आप जिसकी भी, इसमें help ले रहे हैं, जो भी chef आपकी help ले सकता है, आपको दे इसमें आपको पूरी तरीके साइडिया मिल जाएगा कि किस प्रकार से आपको start करने से पहले क्या-क्या सोचना पड़ेगा, क्या-क्या आपको बाद में दिक्कते आ सकती है, साथ साथ अगर आप ये course purchase करते हैं, तो आप मेरे साथ कभी भी phone पे बाती कर सकते हैं, और जहां क्योंकि आइडिया हो कुकिंग का पर वो एक professional नहीं हो, तो आप अपने जो भी menus होगा, पूरा उसका जो settlement होगा, आप अच्छे से ट्राइल करवाजिए, अपने main chef के साथ, जो कि आपने consultant हायर करा है, उसके बाद उनकी recipes बना लीजिए, अच्छे से return में बना लीजिए, औ वही training अपने लड़कों को दीजिए, जो आपके लिए काम करेंगे, तो क्योंकि जो उनकी salaries होगी, यो काफी कम होगी, professionals की, पर उनको basic cooking आती है, जैसे कि मान लीजिए, आपके कोई burger का कोई setup है, और अप चाहते हैं कि सिर्फ burger वाले niche में काम करेंगे, तो आपके जो भी 10 प वो आपके charge करेगा, सुरू में charge करेगा, और एक बार ही charge करेगा, उसके बाद तो सारी recipes आपके सामने, आपके जो लड़की हैं, उनके सामने बनाएगा, उनको trial करके वो दिखाएगा, और उनको perfect जब तक ना हो जाए, उनको training देगा, same वही सारी चीज़े आप documents करके रख स इसके बाद जब भी आप कुछ नया implement करना चाते हैं, या same restaurant में आप दूसरा एक और नीश burger के बाद आप rolls का लाना चाते हैं, तो same अप फिर से किसी chef को ऐसे hire कर सकते हैं, जो कि आपके लिए वो काम करेगा, आपके लिए वो starting की support ready कर देगा, एक आपके लिए SOPs या documents ready कर द आता है, तो please मुझे WhatsApp पे contact कर सकता है, जिसके की price 2500 रुपए और आपको full support मेरेगी, अभी लगभग 5 लोगों ने ये ले लिया है, और ये आंकडा बड़ा आए धीरे धीरे और उनको support भी मिल रही है, तो चलिए मैं वीडियो को end कर दूंगा, कोई और topics होंगे, या फिर